हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है बूढ़ी chudail की भूतिया क्लास की। तो चलिए दोस्तों देखते हैं बूढ़ी chudail की भूतिया क्लास की कहानी। एक बार की बात है, किसी जंगल में चुड़ैलों की भूतिया क्लास लगा करती थी। वहाँ एक बूढ़ी chudail दूसरी चुड़ैलों को तरह तरह की जादुई की कला सिखाया करती थी। उसी जंगल के पास वाले गांव में सोनिया और संजना नाम की दो सहेलियां रहती थीं। वो दोनों शहर के ड्रामा स्कूल में एक्टिंग सिखाने जाया करती थी। एक रात दोनों अपने गांव लौट रही थी कि तभी उनकी नज़र चुड़ैलों की क्लास पर पड़ती है। अरे ये क्या है, उस पेड़ के नीचे बहुत सारी चुड़ैलें बैठी हैं। आखिर ये सब चुड़ैलें यहाँ क्या कर रही हैं? चल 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 कर देखते हैं। फिर वो दोनों छुपकर चुड़ैलों को देखने लगती हैं। बूढ़ी chudail ब्लैक बोर्ड पर जादू के मंत्र लिख रही थी और सामने बैठी सभी चुड़ैलें उन मंत्रों को अपनी कॉपी पर नोट करती जा रही थी। अरे यहाँ तो चुड़ैलों की भूतिया क्लास चल रही है। ये सभी चुड़ैलें उस बूढ़ी chudail से जादू सीख रही हैं। मेरे पास एक बढ़िया आइडिया है, अगर हम दोनों इन भूतिया क्लास में शामिल हो जाएं तो फिर हम भी चुड़ैलों की तरह जादू सीख सकती हैं। जादू सीखने के बाद हम जादू का इस्तेमाल करके बहुत दौलतमंद बन जाएंगी। नहीं नहीं, ये सब खतरनाक है और दूसरी तरफ मुझे ऐसी गलत काम करना बिल्कुल पसंद नहीं है। चलो घर चलते हैं। फिर वो दोनों सहेलियां अपने घर चली जाती हैं, लेकिन सोनिया के सर पर जादू सीखने का भूत सवार हो जाता है। फिर अगले दिन वो मेकअप करके एक chudail बन जाती है और चुपचाप चुड़ैलों की भूतिया क्लास में शामिल होकर वहां जादू सीखने लगती है। वहां मौजूद किसी भी chudail को सोनिया पर शक नहीं होता। देखते ही देखते कई दिन बीत जाते हैं। फिर एक दिन बूढ़ी chudail वहां एक इंसान की लाश लेकर आती है। आज मैं तुम सब के लिए इस आदमी को मार कर लाई हूँ, चलो तुम सब इसे जल्दी जल्दी खा लो। बूढ़ी chudail की बात सुनते ही सभी चुड़ैलें उस लाश के ऊपर टूट पड़ती हैं और लाश का मांस नोच नोच कर खाने लगती हैं। लेकिन ये सब देख सोनिया डर जाती है। आ, क्या हुआ, तुम वहां दूर क्यों खड़ी हो? दूसरी चुड़ैलों की तरह तुम इस तरह लाश को मांस क्यों नहीं खा रही? दरअसल मुझे भूख नहीं है chudail टीचर। सोनिया की बातें सुनकर उस बूढ़ी chudail को उस पर शक होने लगता है। तुम कहाँ रहती हो, मुझे अपने घर का पता बताओ। ये सुनकर सोनिया चौंक जाती है। उसके बाद वो घबराते हुए बूढ़ी chudail से कहती है, मैं मैं जंगल के पा, पास वाली पहाड़ी पर रहती हूँ।
झूठ मत बोल, उस पहाड़ी पर तो देवताओं का मंदिर है, वहाँ कोई chudail कैसे रह सकती है? सच सच बता तू कौन है?
तभी एक chudail बूढ़ी chudail से कहती है, chudail टीचर, मुझे लगता है ये कोई धोखेबाज है जो chudail बनकर हमें धोखा दे रही है। इतना कहकर वो chudail जमीन पर पड़ी लाश का हाथ उठाकर सोनिया के मुंह के पास ले जाती है। अगर तू chudail है तो इस हाथ को जल्दी जल्दी खा ले। लेकिन उस खून से सने हाथ को देखकर सोनिया को उल्टी होने लगती है। अरे ये तो इंसान की तरह उल्टियां कर रही है, जरूर कुछ गड़बड़ है। उसके बाद बूढ़ी chudail सोनिया के ऊपर नीले रंग का जादुई पानी डाल देती है और अगले ही पल सोनिया का सारा मेकअप उतर जाता है और वो असली रूप में आ जाती है। ये देख वहां मौजूद सभी चुड़ैलों को सोनिया पर बहुत गुस्सा आता है।
तूने chudail बनकर हम सबको धोखा दिया है, अब तो जिंदा नहीं बचेगी।
नहीं नहीं, मुझसे माफ कर दो, मुझसे गलती हो गई। आज के बाद मैं तुम्हारी भूतिया क्लास में कभी नहीं आऊंगी।
तुझे हम चुड़ैलों का राज पता चल गया है, अब हम तुझे यहाँ से जाने नहीं देंगी।
आपने बिल्कुल सही कहा, चलो इसे आग में भूनकर खा जाते हैं। फिर सभी चुड़ैलें सोनिया को पकड़कर जलते हुए आग की ओर ले जाने लगते हैं, लेकिन तभी वहां संजना आ जाती है। उसके बाद संजना जमीन पर एक बड़ा पटाखा रखकर उसे जला देती है। पटाखे के धमाके के साथ ही वहां चारों तरफ धुआं फैल जाता है और देखते ही देखते सभी chudail बेहोश होकर जमीन पर गिर जाती हैं। ये देख संजना फौरन सोनिया का हाथ पकड़कर वहां से भागने लगती है और ये तो अच्छा हुआ मैं शहर के जादूगर के पास से वो जादुई पटाखा ले आई, वरना आज तो तू जिंदा नहीं बचती। तूने सही कहा, आज मुझे मेरा सबक मिल गया है। अब मैं जिंदगी में दोबारा कभी ऐसी गलती नहीं करूंगी। उस दिन से सोनिया पूरी तरह सुधर जाती है और फिर से पहले की तरह अपनी जिंदगी जीने लगती है। तो आपने देखा दोस्तों बूढ़ी chudail की भूतिया क्लास की कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि लालच में आकर हमें कभी भी किसी गलत राह पर नहीं जाना चाहिए। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी कैसी लगी।